नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee के गुजरने के बाद देश में सात दिन का शोक। पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee ने बीते दिन दुनिया को अलविदा कह दिया था, जिसके बाद अब देश में उनको श्रद्धांजलि देते हुए सात दिन का शोक घोषित कर दिया गया है। यानी कि अब छह सितंबर तक पूरे देश में शोक की घोषणा की गई है। पूरे देश में इस अवधि के दौरान राष्ट्रीय ध्वज उन सभी भवनों पर आधा झुका हुआ रहेगा जहां नियमित रूप से यह फहराया जाता है। साथ ही इस दौरान कोई भी समारोह एवं सरकारी मनोरंजन से संबंधित कार्यक्रम का आयोजन नहीं करवाया जाएगा। वहीं मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। वहीं बिहार की बात करें तो जानकारों की माने तो पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee का बिहार से काफी लगाव था। उनके लगाव को राज्य के लोग कभी नहीं भूल पाएंगे। सक्रिय राजनीति जीवन में तो उन्होंने बिहार का कई बार दौरा किया था। साल दो हज़ार सत्रह में वो लगातार तीन बार बिहार आए थे। बिहार के पथ निर्माण मंत्री ने नए पुल का किया शिलान्यास। बिहार के पथ निर्माण मंत्री नंदकिशोर यादव ने बांका के चांदन नदी पर अंठावन दशमलव सात आठ करोड़ की लागत से उच्च स्तरीय पुल बनाने की नींव रख दी है। पथ निर्माण मंत्री नंदकिशोर यादव ने इसको लेकर बीते दिन शिलान्यास किया है। वहीं पुल का निर्माण कार्य आने वाले डेढ़ साल में पूरा होने की उम्मीद जताई जा रही है। पथ निर्माण मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निर्माणाधीन पुल के अपस्ट्रीम में स्थायी डायवर्जन का काम भी शुरू करवा दिया है। डायवर्जन बनाने का काम एक महीने में पूरा करने का निर्देश दिया गया। वहीं शिलान्यास के दौरान मंत्री ने कहा है कि बांका, कटोरिया और पंजवारा में बाईपास रोड का निर्माण किया जाएगा। चांदन नदी का पुल बांधा और फिर ढाक मोर के बीच अवस्थित है। इसके साथ ही भागलपुर हंसडीहा और भागलपुर अमरपुर बांका पथ को जोड़ने का काम करता है। सुशांत सिंह राजपूत मामले में नई बातों का हुआ खुलासा। Sushant Singh Rajput Mystery में अब नई बात खुलकर सामने आई है। इस बार WhatsApp chat में सुशांत सिंह राजपूत द्वारा मोबाइल नंबर बदलवाने को लेकर नई बात सामने आई है। सुशांत का खाता कोटक महिंद्रा बैंक बांद्रा में था। सुशांत ने इस बैंक के रिलेशनशिप मैनेजर हर्ष पटेल को अपने WhatsApp नंबर से बीस मई दो हज़ार बीस को व्हाट्सएप किया था कि मेरे खाते से लिंक मोबाइल नंबर बदल दिया जाए और मैंने जिस नंबर से व्हाट्सएप किया है उसी नंबर को खाते में लिंक कर दिया जाए। इस पर हर्ष पटेल ने सुशांत का जवाब दिया था कि इसके लिए आपको एक फॉर्म भरना होगा। फॉर्म भेजने के लिए पटेल ने ईमेल आईडी मांगी थी, जिस पर सुशांत ने अपने करीबी सैमुअल मिरांडा का ईमेल एड्रेस दिया था। ऐसे में अब कई सवाल उठने लगे हैं कि सुशांत ने जिस तरह से नंबर बदलवाने के लिए पटेल को व्हाट्सएप किया तो इससे पता चलता है कि उन्हें इस बात की जानकारी नहीं होती थी कि उनके खाते से कौन कितने पैसे निकाल रहा होता था, इसलिए उन्होंने पटेल को नंबर बदलने के लिए कहा होगा। फर्जीवाड़ा रोकने की कवायद हुई तेज। बिहार में शिक्षक नियुक्ति को लेकर हो रहे फर्जीवाड़े को रोकने की कवायद तेज हो गई है। अक्सर ऐसी शिकायतें आती हैं कि बिहार में एक ही व्यक्ति अब कई जगह पर शिक्षक नियुक्त होकर वेतन उठाते हैं, मगर अब ऐसा नहीं हो सकेगा। राज्य सरकार और शिक्षा विभाग में शिक्षकों की नियुक्ति में डुप्लीकेसी रोकने के कारगर साबित व्यवस्था की है, जिसके तहत कोई भी अभ्यर्थी सरकारी विद्यालय में अब शिक्षक नहीं बन पाएगा। शिक्षा विभाग ने पंचायत और प्रखंड प्रारंभिक और जिला परिषद और नगर निकाय माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों के लिए लागू चारों नियोजन नियमावली के दो बिंदुओं पर महत्वपूर्ण संशोधन किया है। राज्य सरकार ने निर्णय लिया है कि शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों को उनका फोटो लगा हुआ नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के निर्देश पर लगाई जा रही है अतिरिक्त आरटीपीसीआर मशीनें। बिहार में बेलगाम बढ़ रहे कोविड 19 के माहौल को देखते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar के निर्देश के बाद स्वास्थ्य विभाग अतिरिक्त आरटीपीसीआर मशीन लगाने की कोशिश कर रही है। इसमें कोविड 19 संक्रमित मरीजों की जांच में और तेजी आने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसके बाद मीडिया से मुखातिब होने के दौरान उन्होंने कहा है कि स्वास्थ्य विभाग निरंतर बेहतर इलाज की व्यवस्था सुनिश्चित कराने के लिए काम कर रहा है। रिकवरी रेट में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है। बीते दिन तक बिहार का रिकवरी दर सतासी दशमलव सात शून्य प्रतिशत दर्ज किया गया था, जो राष्ट्रीय औसत से लगभग ग्यारह प्रतिशत ज्यादा बताया जा रहा है। रोजगार सृजन पर भी सरकार का खास ध्यान है। लॉकडाउन से लेकर के अभी तक पांच लाख साठ हजार दो सौ एक योजनाओं के अंतर्गत चौदह करोड़ तीस लाख से अधिक मानव दिवस का आयोजन किए जाने की बात कही गई है। विधानसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बिहार को मिला सौगात। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार ने बिहारवासियों को बड़ी सौगात दी है, जिसके तहत केंद्र सरकार चार अन्य सड़कों की सौगात राज्यवासियों को देने की तैयारी की है, जिसके तहत ग्यारह सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चार सड़कों के निर्माण की नींव रखने वाले हैं। जानकारों की माने तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में होने वाले इस योजना में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी मौजूद दिखाई देंगे। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar, उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी और पथ निर्माण मंत्री नंदकिशोर यादव जी भी इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को इसकी जानकारी सौंप दी गई है। साथ ही एनएचएआई ने प्रधानमंत्री के भूमि पूजन और शिलान्यास कार्यक्रम की तैयारी भी शुरू कर दी है। इन चारों सड़कों के चौड़ीकरण होने से राज्य में आवागमन व्यवस्था में काफी सुधार होने की उम्मीद जताई जा रही है। Nepal में हाई डैम बनाने से ही बिहार को बाढ़ से निजात मिलने की कही गई बात। Nepal की तरफ से हर साल पानी छोड़े जाने की वजह से बिहार के कई जिले बाढ़ से प्रभावित होते हैं। वहीं इसी को ध्यान में रखते हुए स्थायी समाधान के लिए केंद्र से मांग की गई है। बिहार की तरफ से जल संसाधन मंत्री संजय झा ने नई दिल्ली में विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात की है। साथ ही राज्य के बाढ़ संबंधी चिंताओं से विस्तार में अवगत भी करवाया है। उन्होंने Nepal से आने वाले प्रमुख नदियों पर Nepal भूभाग में हाई डैम बनाने की दशकों से लंबित प्रस्ताव पर कदम उठाने की मांग की है। विदेश मंत्री ने जरूरी कदम उठाने का भरोसा भी दिया है। संजय झा के अनुसार बिहार में बाढ़ के समाधान खोजने के सीएम के अनुरोध को दोहराते हुए Nepal से आने वाले कोसी, कमला और बागमती नदियों पर Nepal भूभाग में डैम के निर्माण का काम होना बेहद जरूरी है। सुशांत सिंह राजपूत मामले में बहन प्रियंका का स्नैपचैट आया सामने। सुशांत सिंह राजपूत मामले में लगातार नई बातों का खुलासा हो रहा है। वहीं इसी बीच अब बहन प्रियंका के साथ किए गए स्नैपचैट का खुलासा हुआ है। यह बातें सुशांत सिंह राजपूत और उनकी बहन के बीच में आठ जून को हुई थी, जिस दिन रिया चक्रवर्ती कथित तौर पर उनके घर से बाहर निकल गई थी। जारी किए गए चैट में साफ तौर पर दिख रहा है कि प्रियंका सुशांत को कुछ दवाइयों के बारे में सुझाव दे रही थी, जिससे यह भी पता चल रहा है कि शायद सुशांत के मानसिक हालात के बारे में उनकी बहन प्रियंका को जानकारी थी। इसी बीच अब सुशांत की बहन प्रियंका से भी बातचीत करने पर विचार किया जा रहा है। इसके साथ ही उनकी चैट जो सामने आई है, इस पर प्रियंका खुद सुशांत को कुछ दवाइयां को लेकर सुझाव देती नजर आ रही हैं, जिसके जवाब में सुशांत ने लिखा है कि ओके सोनूदी, पर कोई भी इन दवाइयों को बिना प्रिस्क्रिप्शन यहां पर नहीं देगा। इस पर प्रियंका ने नया प्रिस्क्रिप्शन बनवाकर सुशांत सिंह राजपूत को भी भेजा है। शेन वॉटसन ने सीएसके और आईपीएल दोनों में सुरेश रैना की कमी खलने की कही बात। सुरेश रैना की टीम से बाहर होने के बाद शेन वॉटसन लगातार भावुक नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में उन्होंने एक बार फिर से अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि इस बार आईपीएल में सुरेश रैना की कमी काफी खलेगी। वॉटसन ने इंस्टाग्राम पर कहा है, चेन्नई टीम के स्टार रैना की कमी केवल उनके साथियों को ही नहीं बल्कि आईपीएल को भी खलने वाली है। उन्होंने कहा है कि सुरेश रैना के दो दिन पहले मुझे जब स्वदेश लौटने की खबर मिली तो मैं बेचैन हो गया और तब मैं सोकर उठा था। तभी पता चला कि वो निजी कारणों से भारत लौट चुके हैं। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है सुरेश, उम्मीद करता हूं कि सब कुछ ठीक रहेगा। चेन्नई टीम में हम सबको आपकी कमी खलेगी। आप चेन्नई टीम के स्टार हो, आप टीम का दिल हो और आपकी कमी आईपीएल टूर्नामेंट को भी खलेगी। Lalu Yadav के कई दरबारी विधायकों के पार्टी छोड़ने की सूचना से परेशान हुआ राजद। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले राजद में हो रहे उलटफेर ने पार्टी की परेशानी बढ़ा दी है। टिकट पाने की होड़ में काफी समस्या दिख रही है। बीते दिनों एक खबर के अनुसार Nitish Kumar के मंत्री बीमा भारती के पति ने राजद में चुनावी मैदान में उतरने का ऐलान कर दिया है। तो वहीं चर्चा गर्म है कि लालू के कई दरबारी विधायक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल हो सकते हैं। वहीं रामा सिंह को एंट्री नहीं मिलने के बाद भी अब उनकी पत्नी राजद का झंडा उठाने वाली है। गौरतलब है कि रघुवंश प्रसाद सिंह के सामने आने से रामा सिंह को लेकर पार्टी काफी परेशान चल रही थी और उसके बाद यही कारण है कि पार्टी ने रघुवंश प्रसाद सिंह को ज्यादा तवज्जो दी और रामा सिंह की एंट्री पर फिलहाल बैन लगा दिया है। हालांकि इससे पहले कई विधायक ने पार्टी का साथ छोड़ दिया है और दामन बदलकर दूसरी पार्टियों का हाथ थाम लिया है, जिसकी वजह से पार्टी लगातार परेशान चल रही है। JEE Mains की परीक्षा में गेट पर हुई छात्रों की थर्मल स्क्रीनिंग। बिहार के सात जिलों में तैंतालीस केंद्रों में आज से शुरू हुई परीक्षा में छात्रों का खास ध्यान रखा गया। परीक्षा केंद्र तक पहुंचाने में छात्रों को हालांकि काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा, मगर परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से एक घंटा पहले पहुंचने के लिए कहा गया था। परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने से पहले सभी की थर्मल स्क्रीनिंग भी की गई। छात्र छात्राओं के हाथ सैनिटाइज करवाए गए और उन्हें नया मास्क भी दिया गया। इस साल परीक्षा देने वाले सात जिले में कुल तैंतालीस केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें सबसे अधिक बीस केंद्र पटना में है। वहीं बस एक कमरे में सिर्फ बारह परीक्षार्थियों को बैठने की अनुमति दी गई है। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे Radha Mohan Singh की। Radha Mohan Singh का जन्म बिहार की पूर्वी चंपारण में हुआ था। Radha Mohan Singh का राजनीति से गहरा रिश्ता रहा है। उनका जन्म एक सितंबर उन्नीस सौ उनचास को बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में हुआ था। वहीं उन्होंने अपनी राजनीतिक जीवन में भारतीय जनता पार्टी के साथ बखूबी काम किया है। Radha Mohan Singh को एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर की बागडोर मिली थी और वो नीति आयोग के पूर्व सदस्य भी रह चुके हैं। साल दो हज़ार छह से दो हज़ार नौ तक भाजपा के प्रेसिडेंट के रूप में भी काम कर चुके हैं और साथ ही इनका चयन नौवीं लोकसभा, ग्यारहवीं लोकसभा, तेरहवीं लोकसभा, पंद्रहवीं लोकसभा और सोलहवीं लोकसभा में भी हुआ था और वर्तमान में वो सत्रहवीं लोकसभा के भी सदस्य हैं। तैंतीस हजार आठ सौ तीन सहायक मतदान केंद्रों पर बुनियादी सुविधाओं का ध्यान रखने की कही गई बात। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए कोविड नाइन्टीन के बीच चुनाव का सफलतापूर्वक आयोजन करवाने के लक्ष्य को पूरा करने के लिए चुनाव आयोग लगातार अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है। वहीं चुनाव आयोग ने सोमवार को जिला निर्वाचन पदाधिकारी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मैराथन बैठक भी की है। इस दौरान पांच प्रमंडल पटना, तिरहुत, कोसी, पूर्णिया और भागलपुर के सत्ताईस जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को चुनाव की तैयारियों को लेकर दिशा निर्देश दिया गया है। आयोग ने सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि जारी किए गए गाइडलाइन के आधार पर कोरोना से निपटने की मुकम्मल तैयारी करें। वहीं कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के लिए सभी मतदान कर्मियों को सुरक्षा उपलब्ध करवाए जाएंगे। सितंबर के दूसरे हफ्ते में बिजली मीटर लगने पर एक सप्ताह के अंदर उपभोक्ताओं को मिलेगा उपभोक्ता नंबर। बिजली का नया कनेक्शन लेने वाले अब सभी उपभोक्ताओं को उपभोक्ता नंबर के लिए बिजली विभाग के चक्कर नहीं लगाने होंगे। सितंबर के दूसरे हफ्ते में बिजली मीटर लगने के एक सप्ताह के अंदर ही उपभोक्ता नंबर सभी ग्राहकों को मुहैया करवा दिया जाएगा। बिजली कंपनी मुख्यालय के अधिकारियों ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही बताया है कि जनवरी से अब तक जिन भी उपभोक्ता को उनका नंबर नहीं मिला है उन्हें देने की प्रक्रिया चल रही है। सभी डिवीजन को उपभोक्ता की विस्तृत जानकारी अपलोड करने का निर्देश दे दिया गया है। सिर्फ शहरी क्षेत्रों में बैकलॉग की समस्या देखने को मिल रही है। दरअसल सुविधा ऐप से नया कनेक्शन के लिए आवेदन देने वाले लोगों को यहाँ बिजली मीटर तो लगा दिया गया है, लेकिन उपभोक्ता नंबर नहीं मिलने की शिकायत लगातार आ रही थी, जिसकी वजह से छह महीने से रीडिंग के बिना बिलिंग नहीं हो पा रही थी। देश में कोविड नाइन्टीन प्रभावितों की संख्या पहुंची सैंतीस लाख के पार। देश में कोविड नाइन्टीन मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी की गई जानकारी के अनुसार चौबीस घंटे में उनहत्तर हजार नौ सौ इक्कीस नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद संक्रमितों की कुल संख्या छत्तीस लाख इक्यानवे हजार एक सौ छियासठ पर पहुंच गई है। वहीं बीते चौबीस घंटे में आठ सौ उन्नीस मरीजों की जान जाने की खबर भी सामने आई है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या पैंसठ हजार दो सौ अट्ठासी पर पहुंच गई है। वहीं आंकड़ों के अनुसार देश में संक्रमण से जान गंवाने वालों की दर घटकर अब एक दशमलव सात सात फीसदी पर पहुंच गई है। आंकड़ों के अनुसार देश में फिलहाल सात लाख पचास हजार नौ सौ छियासठ मरीज का इलाज चल रहा है, वहीं जो कि संक्रमण से कुल मिलाकर इक्कीस दशमलव दो नौ फीसदी है। वहीं देश में संक्रमण का असर सात अगस्त को बीस लाख के पार, जबकि तेईस अगस्त को तीस लाख के पार दर्ज किया गया है। इसके साथ ही तीस अगस्त को चौदह करोड़ तैंतीस लाख चौबीस हजार आठ सौ चौंतीस नमूनों की जांच भी हो चुकी है, जिसमें सिर्फ सोमवार की बात करें तो दस लाख सोलह हजार नौ सौ बीस नमूनों की जांच की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के माहौल के बीच जेईई परीक्षा का सफलतापूर्वक आयोजन करवाने में बिहार सरकार कितनी सफल साबित होगी? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।